दोस्तों, मोदी का साथ छोड़कर नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन में आने का पूरा प्लान तैयार कर चुके हैं। अखिलेश यादव ने कह दिया था कि अब समय आ गया है कि नीतीश कुमार NDA से नाता तोड़कर इंडिया गठबंधन के साथ आ जाएं। दोस्तों, बिहार चुनाव से पहले मोदी और शाह के साथ क्या बड़ा खेला होने जा रहा है, क्योंकि आरएसएस लॉबी भी मोदी को अब पीएम की कुर्सी से हटाने का पूरी रूपरेखा तैयार कर चुकी है। कांग्रेस ने नीतीश कुमार से मांग कर दी है कि जब देश में लोगों के जन भावनाओं के खिलाफ काम हो रहा है तो अब सोचने का समय है कि नीतीश कुमार NDA गठबंधन से नाता तोड़ते हैं और इंडिया गठबंधन में जल्दी से आ जाएं। दोस्तों, जिस तरीके से कल उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव को jai prakash narayan की मूर्ति पर नहीं जाने दिया गया, पूरी पुलिसिंग बैरिकेडिंग करके उनको रोकने की पूरी कोशिश की गई, उसके बाद से अब ये मांग की जा रही है कि नीतीश कुमार को NDA का साथ छोड़कर इंडिया गठबंधन में आ जाना चाहिए। अखिलेश यादव ने ऐलान कर दिया था कि मैं jai prakash narayan की मूर्ति पर माला चढ़ाने जाऊंगा। उसके बाद से ही उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने साफ कह दिया था कि जहां पर वो पार्क है वो पूरी तरीके से वहां पर काम चल रहा है, टीन शेड से रात में उसको कवर कर दिया गया था। अखिलेश यादव रात में पहुंच गए थे और उसके बाद सुबह से ही उनके पूरे घर को बैरिकेटिंग करके उनको रोकने की कोशिश की गई। अखिलेश यादव ने फिर मूर्ति मंगाकर वहां पर माला चढ़ाया। उसके बाद अखिलेश यादव ने साफ कहा कि अब समय आ गया है कि नीतीश कुमार को NDA से समर्थन वापस लेना चाहिए। नरेंद्र मोदी को जो उन्होंने समर्थन दिया है वापस लेकर इंडिया गठबंधन के साथ आकर अब यहां पर सरकार चलानी चाहिए। तो दोस्तों, जिस तरीके से एक तरफ बिहार में चिराग पासवान, पहले चिराग पासवान ने नरेंद्र मोदी और अमित शाह की टेंशन बढ़ाई और उसके बाद जीतन राम मांझी ने जिस तरीके से कहा कि हम बिहार चुनाव नीतीश कुमार के नेतृत्व में नहीं लड़ना चाहते हैं, तो क्या जिस तरीके से NDA गठबंधन में लगातार खटपट की खबरें सामने आ रही हैं और अब उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े विपक्षी नेता अखिलेश यादव की तरफ से यह कह दिया गया है कि नीतीश कुमार NDA का साथ छोड़कर इंडिया गठबंधन के साथ आ जाएं, तो क्या नीतीश कुमार अब इस पर विचार करेंगे? क्योंकि जिस तरीके से जीतन राम मांझी ने नीतीश कुमार पर बड़ा हमला बोला और वो दोनों अभी भी NDA गठबंधन का हिस्सा हैं और उन्होंने ये भी कह दिया था कि नीतीश कुमार के नेतृत्व में बिहार विधानसभा का चुनाव नहीं लड़ा जाएगा। तो क्या अब नीतीश कुमार को सोचेंगे? और अब अखिलेश यादव के बाद कांग्रेस पार्टी ने भी साफ तौर पर कह दिया है कि समय आ गया है कि नीतीश कुमार कोई बड़ा फैसला लें, बिहार में भी सरकार गिराएं और केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार जो बैसाखी से चल रही है उससे भी अपना समर्थन वापस लें। मैं आपको एक खबर बताऊंगा कि आखिर अखिलेश यादव ने क्या कुछ कहा है और कांग्रेस पार्टी ने इस पर क्या कहा है। लेकिन उससे पहले कि जिस तरीके से महाराष्ट्र में अजीत पवार भी लगातार महायुति गठबंधन को चैलेंज दे रहे हैं, जब कैबिनेट की बैठक चल रही थी तो 10 मिनट ही वहां पर रुके अजीत पवार, उसके बाद मीटिंग छोड़कर बाहर निकल आए। उन्होंने अपनी नाराजगी साफ तौर बताई कि जब अब राज्य में चुनाव होना है तो चुनाव से कुछ दिन पहले लगातार घोषणाओं पे घोषणाएं की जा रही हैं, प्रस्ताव पारित किए जा रहे हैं। इसको लेकर अजीत पवार काफी नाराज हैं और उन्होंने कैबिनेट की बैठक छोड़कर बाहर निकल गए। तो क्या NDA महाराष्ट्र में भी फूट की सामने आ रही है और बिहार NDA में भी फूट की सामने आ रही है? और जिस तरीके से जीतन राम मांझी ने कह दिया है कि झारखंड चुनाव में हमारी पार्टी अकेले 10 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, चिराग पासवान ने भी साफ कह दिया था कि एक मिनट भी नहीं लगाऊंगा, मंत्री पद पर लात मारकर जनता के बीच आ जाऊंगा। तो एक पे एक टेंशन भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को मिलती जा रही है। तो क्या अब उसका नतीजा ये निकलेगा कि nitishkumar साथ छोड़कर नरेंद्र मोदी का राहुल गांधी के साथ आएंगे? क्योंकि कांग्रेस पार्टी ने भी कह दिया है कि nitishkumar NDA के साथ जाकर बड़ी गलती कर दी है और अब उनको वापस आ जाना चाहिए। जिस तरीके से चंद्रबाबू नायडू ने जातिगत जनगणना का समर्थन करके राहुल गांधी का साथ दिया है, राहुल गांधी लगातार ये कह रहे हैं कि पूरे देश में जातिगत जनगणना होनी चाहिए, अब उसका समर्थन चंद्रबाबू नायडू कर रहे हैं। चंद्रबाबू नायडू नरेंद्र मोदी के साथ केंद्र में मिलकर सरकार चला रहे हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नहीं चाहते हैं कि देश में जातिगत जनगणना हो, क्योंकि लगातार वो कह रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी हिंदुओं को जाति में बांटकर अपनी राजनीति करना चाहती है, वो फूट डालो की राजनीति कर रही है। अब हम जानेंगे कि आखिर अखिलेश यादव ने क्या कुछ कहा है। देखिए, खबर यह कि नीतीश को NDA में नहीं जाना चाहिए था, बिहार में फिर बदलने वाली है सत्ता की नाव। जब अखिलेश यादव को jai prakash narayan की जयंती पर जाने से रोका गया तो अखिलेश यादव ने nitishkumar से NDA से नाता तोड़ने और मोदी सरकार से समर्थन वापस लेने की मांग कर दी है। कांग्रेस ने भी nitishkumar को NDA में जाने पर नसीहत दी है। तो दोस्तों, जिस तरीके से अखिलेश यादव को योगी आदित्यनाथ की सरकार ने पूरी तरीके से jai prakash narayan की मूर्ति के पास जाने से रोका, माला चढ़ाना जाना चाहते थे अखिलेश यादव, लेकिन उनको नहीं जाने दिया गया। बैरिकेटिंग करके सुबह से ही उनको रोकने का काम किया गया। उसके बाद अखिलेश यादव गुस्से में आया और कहा कि nitishkumar को अब नरेंद्र मोदी से अपना समर्थन वापस लेना चाहिए और इंडिया गठबंधन के साथ मिलकर सरकार बनानी चाहिए। तो क्या nitishkumar अब बिहार विधानसभा चुनाव से पहले कुछ बड़ा खेला नरेंद्र मोदी और अमित शाह के साथ करने जा रहे हैं? क्योंकि जो सहयोगी दल हैं, जो छोटी पार्टियां हैं, चाहे वो जीतन राम मांझी हो, चाहे वो चिराग पासवान हो, वो लगातार ये कह रहे हैं कि nitishkumar के नेतृत्व में बिहार विधानसभा चुनाव नहीं लड़ा जाएगा। तो क्या अब nitishkumar कुछ बड़ा करेंगे? क्योंकि अखिलेश यादव ने भी कह दिया है। कांग्रेस पार्टी ने क्या कुछ कहा है हम वो भी जानेंगे। कांग्रेस ने भी nitishkumar को नसीहत देते हुए कहा है कि उन्हें NDA में जाना ही नहीं चाहिए था। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद ने कहा कि ये बेहद अफसोस करने वाली बात है कि अखिलेश यादव जैसे समाजवादी नेता को jai prakash narayan की मूर्ति के पास जाने से रोका जाता है। ये भारत के संविधान और प्रजातंत्र दोनों का ही अपमान है। देश के लोग देख रहे हैं कि कौन क्या कर रहा है, उन सबको जवाब मिल जाएगा। आगे अखिलेश प्रसाद ने कहा कि nitishkumar को बीजेपी NDA में नहीं जाना चाहिए था। वैसे तो ये गलत है, लेकिन जब वो उधर चले गए हैं तो फैसला उन्हीं पर छोड़ देना चाहिए। कुल मिलाकर उनको वापस आ जाना चाहिए। तो जिस तरीके से अखिलेश यादव ने एक तरफ कहा, उसके बाद कांग्रेस पार्टी ने भी nitishkumar से बड़ी मांग कर दी है। तो क्या nitishkumar बिहार विधानसभा चुनाव से पहले कुछ बड़ा खेला करने वाले हैं? क्योंकि जो सहयोगी दल हैं, छोटी-छोटी पार्टियां हैं, वो कह रही हैं कि बिहार विधानसभा चुनाव नीतीश के नेतृत्व में नहीं लड़ा जाएगा। तो क्या जिस तरीके से केंद्र की सरकार nitishkumar के भरोसे पर चल रही है, भारतीय जनता पार्टी ये चाहती है कि बिहार विधानसभा चुनाव उनके नेतृत्व में न लड़ा जाए, क्योंकि अगर nitishkumar समर्थन वापस लेते हैं तो बिहार की भी सरकार गिरेगी और उसके बाद केंद्र की भी सरकार गिर जाएगी। तो दो जगहों से उसको नुकसान उठाना पड़ेगा, इसीलिए nitishkumar को कमजोर करने की कोशिश की जा रही है। इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव को jai prakash narayan की प्रतिमा पर जाने से रोका गया, उनको वहां नहीं जाने दिया गया, पूरी तरीके से पुलिस बैरिकेडिंग करके अखिलेश यादव के घर के सामने को सील कर दिया गया। उसके बाद अखिलेश यादव ने जो बयान दिया है वो बड़ा सियासी भूचाल आने वाला है। अगर nitishkumar इसको गंभीरता से लेते हैं तो नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं, क्योंकि एक तरफ चंद्रबाबू नायडू हैं जो राहुल गांधी की जातिगत जनगणना वाली मांग का समर्थन कर रहे हैं, दूसरी तरफ अजीत पवार हैं जो महाराष्ट्र में लगातार महायुति गठबंधन को चुनौती दे रहे हैं, चिराग पासवान हैं जो कह रहे हैं कि एक सेकंड भी नहीं लगाऊंगा, मंत्री पद पर लात मार दूंगा, और अब जीतन राम मांझी ने भी कह दिया है कि झारखंड में अकेले चुनाव लड़ूंगा। तो क्या इन सबको देखते हुए बिहार में कुछ बड़ा होने वाला है? इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स अपनी राय जरूर दें और ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए देशनीति। धन्यवाद।